हेलो दोस्तो आज मैं आप लोके लिए लेकर रहे हूं फिट जी टैलेंट रिवार्ड एक्जामनेशन 2022 का ओरिजिनल कोश्चन पेपर तो दोस्तो जो हमारा ये टेस्ट हुआ था वो हुआ था 25 दिसंबर 2022 को एंड अगर क्लास का बात करें तो फॉर क्लास 11 वैसे बचे दोस् करेंट होंगे और बहुत जल्द यानि की आप लोग मार्च अप्रेल 2023 से आप लोग जाएंगे क्लास 12 में आई होप दोस्तों यहाँ पर क्लास रिगार्डिंग कोई भी कन्फियोजन नहीं होगा और पेपर का बात करेंगे तो पेपर बन है पेपर 2 भी दोस्तों आप वो जाता है हमारा क्रिष्णा भाई को जो की हमारे सब्सक्राइबर भी है और दोस्तों उन्हों नहीं यह पेडिएफ मुझे सेर किया था तो यार क्रेडिट तो जाता है क्रिष्णा भाई को अब हम लोग बात कर लेते हैं यह ओरीजिनल पेपर दोस्तों अगर के question आएंगे and second section में बात करें subject का तो physics, chemistry and mathematics यहाँ पर दोस्तों देख सकता है कि कोई भी negating marking नहीं है यानि कि अगर मेरा suggestion आप लीजिए तो यहाँ पर दोस्तों मेरा suggestion यहीं रहेगा कि आप लोग को यहाँ पर कोई भी question खाली नहीं छोड़ना है सबको bubble out कर दिना है क्योंकि अगर आप लोग answer नहीं भी मालूम होगा फिर भी दोस्तो 25% chance होगा सही होने का तो यहाँ पर total number of question का बात करें दोस्तों तो 81 total number of questions है यहाँ से हमारा first section start है जिसका recommended timing 60 minutes रखा गया है यानि कि one hour end यहाँ पर दोस्तों total 30 multiple questions reasoning के तो आपके screen पर दोस्तों one से लेकर three तक के सबसे पहले तो direction दिये गया है इसके बाद question number one, two, three and four अगर दोस्तों आप लोग 2022 में यानि कि 25th December 2022 को आप लोग FtRE दिये थे और आप लोग को अगर original जो answer की है दोस्तों वो नहीं मालूम है तो आप लोग यह वीडियो देख सकते हैं मैं इसी वीडियो के last में official answer की जो कि fit g release की है दोस्तों वो दिया हूँ and अगर आप लोग 2023 में FtRE देते हैं तो यह वीडियो को refer कर सकते हो केव की दोस्तों यह original paper है जो की टेस्ट में आया था 25th December 2022 को and मैं दोस्तों ट्राइ करूंगा हर एक कोशन पर आप लोग को 11 में दोस्तों देख सकते हैं आप लो question number 12 13 14 15 यहां पर दोस्तों direction दिये गया है for question number 16 to 17 and just इसके नीचे question question number 16 and next page पर हमारा है question number 17 तो आप लोग के स्क्रेंट पर दोस्तों question number 17, 18, 19 and 20 21 का दोस्तों यह होगा options question number 22, 23 and यहां पर direction दिये गया है for question number 24 to 26 and just इसके नीचे दोस्तों question number 24, 25, 26 यहां पर दोस्तों last direction दिये गया है for question number 27 to 30 and justice के नीचे question number 27, 28, 29 and 30 तो यहां पर हमारा जो reasoning का question था total 30 वो complete होते हैं and अब बात आता है हमारा second section का जिसका recommended timing दोस्तों 120 minutes है याने की 2 hour and बात करें part 1 का तो physics है जिसके अंडर टोटल 17 multiple choice questions आप लोग से पूछे गया है and आप लोग के screen पर दोस्तों question number 31, 32, 33 and 34 I hope दोस्तों आप लोग ने इसका screenshot ले ली होंगे तो इसके बाद next page पर question number 35, 36, 37 and 38 39 and 40 41, 42, 43, 44 यहाँ पर आप लोग देख सकते space for rough working यानि की अगर आप लोग offline exam देने जाते हैं तो आप लोग को दोस्तों examination hall में कोई भी extra seat नहीं दिया जाएगा जो भी rough work करना है दोस्तों आप लोग के लिए आपर sufficient space दिया गया रहता है and यहीं पर आप लोग को rough work करना होगा तो next page पर दोस्तों question mark 45, 46 and last one 47 तो यहाँ पर हमारा complete होता है part A total 17 physics के questions अब बात आता है part B जहाँ पर total 17 multiple choice questions chemistry के तो आप लोग के screen पर दोस्तो question mark 48, 49, 50, 51 and 52 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 and 60 61, 62, 63 and last one दोस्तो 64 तो यहाँ पर हमारा chemistry से भी total 17 multiple choice questions complete होते हैं अब बात आता है second section का यानि के हमारा जो कि last section था last section का दोस्तो last part यानि कि part C जहाँ पर mathematics है यहाँ भी total 17 multiple choice questions तो आप लोग के screen पर दोस्तो question mark 65, 66, 67, 68, 69, 70 यार सबसे पहलो तो 65 से लेकर 69 तक के सभी question आप लोग के screen पर and इसके बाद question mark 20 and 21 22, 23, 24, 75 and 26 I hope दोस्तो आप लोग ने इसका screenshot ले ली होंगे तो इसके बाद 27 and 28 आप लोग के screen पर and next page पर दोस्तो 79, 80 and last one 81 तो यहाँ पर आमारा जो original question paper था वो तो complete होता है total 81 questions and अब बात आता है इसका answer की का तो दोस्तो आप लोग के screen पर fit g talent reward examination 2022 for class 11th वैसे बच्चे जो कि अभी currently class 11th में present होंगे and बहुत जल दोस्तो जाएंगे class 12th में paper 1 का दोस्तो answer की आप लोग के screen पर and paper 2 भी बहुत जल्द आएगा paper 1 में दोस्तो सबसे पहले तो 1 से लेकर 44 तक का answer की आप लोगे पेज में सभी एंसर की कोशो करना तो आप लोग के स्क्रीन पर 1 से लेकर 81 तक के एंसर के आप लोग के स्क्रीन पर एंड आप लोग इसका भी स्क्रीन सोट ले सकते हैं तो यार यहां पर हमारा फिट जी टैलेंट रिवाड एक्जामनेशन यानि की एप्टी आरे 2022 का दोस्तो ओरीजिनल कोश्चन पेपर कम्प्लीट होता है या क्लास 11 एड पर टू है दोस्तो पेपर 1 एड दोस्तो पेपर 2 भी बहुत जल्द आएगा एड जैसे है जाएगा दोस्तो मैं उस वीडियो का लेंक इस वीडियो के दिस्क्रीपुचन में देदूं का सव्डेट आप लोग जाकर डेरेक्ट दिक सकूँ दोस्तो अगी डिरेक्ट डिस्क्रिप्शन चे कर सकते हो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक बावे और टेक क्यार और थैंक्स वो लाचिंग इस वीडियो